Good morning everyone. Once again welcome to online classes. पिछले वीडियो में मैंने एक पोएम डिस्क्राइब किया था जिसका शीर्षक था जब सूरज जग जाता है। आज उस पोएम के क्वेश्चन आंसर को देखेंगे ताकि कोई वर्ड्स में प्रॉब्लम ना हो। फर्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन, मौखिक दक्षता। मौखिक का क है कौन चुपके से भाग जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर है अंधेरा चुपके से भाग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ख, वन उपवन में कौन उछल कूद मचाती है? आंसर है सूर्य की किरणें वन उपवन में उछल कूद मचाती है। नेक्स्ट है ग, धरती किसका स्वागत करती है? आंसर है धरती सूर्य के किरणों का स्वागत करती है। नेक्स्ट है घ, यह कविता किसने लिखी है? आंसर है यह कविता रामेश्वर काम्बोज हिमांशु के द्वारा लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर टू, लिखित दक्षता। इसका क है पत्ते कब सुनहरे हो जाते हैं? आंसर है सूर्य की किरणें पत्तियों पर पड़ने से वे सुनहरे हो जाते हैं। नेक्स्ट है ख, डाली डाली पर कौन गा रहे हैं? आंसर है डाली डाली पर पक्षियां गा रही हैं। नेक्स्ट है ग, सूरज नदी में कैसे नहाता है? आंसर है सूरज नदी में तैरकर और डुबकी लगाकर नहाता है। नेक्स्ट है घ, अंधेरा कैसे भाग जाता है? आंसर है अंधेरा सूर्य के ऊर्जावान प्रकाश से भाग जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। ये यहाँ कुछ डॉट डॉट लाइन्स दिखाई दे रही है, ये ब्लैंक्स दिए गए थे, इसमें भरा गया है। क है आंखें मलकर धीरे धीरे ब्लैंक्स में फिल किया गया है। सूरज जब जग जाता है, सिर पर रखकर पाँव, अंधेरा, फिर ब्लैंक्स में फिल किया गया है, चुपके से भाग जाता है। नेक्स्ट है ख, कलकल बहती हुई नदी में सूरज खूब नहाता है, कभी तैरता है लहरों पर, कभी डुबकी लगाता है, डुबकी कभी लगाता है, सॉरी। सही उत्तर पर सही निशान लगाइए। क्वेश्चन नंबर फोर है, फोर का क, सूरज किसमें नहाता है? ऑप्शंस दिए हैं नदी में, आसमान में, दोनों सही हैं। इसका आंसर होगा नदी में। ख, पाठ के अनुसार दिन भर चलते चलते कौन थक जाता है? इसका आंसर होगा सूरज। ग, पाठ से क्या सीख मिलती है? ऑप्शंस दिए हुए हैं उछल कूद करो, दिन भर चलते रहो, सबकी भलाई करो। इसका आंसर होगा सबकी भलाई करो। नेक्स्ट है भाषा की समझ का वन, तुक वाले शब्द लिखे। तुक वाले शब्द मीन्स राइमिंग वर्ड्स जो सुनने में एक जैसे लगते हों।
फर्स्ट है भर्ती, इसका होगा धरती। लगता का तुक वाला शब्द होगा बढ़ता, जाते का गाते, ढलता का चलता, लेता का देता, तैरता का फैलता। इस तरह से ये फर्स्ट चैप्टर जो पोएम था सूरज, जब सूरज जग जाता है, ये कंप्लीट हुआ। Thank you.